So now IDFC first bank आप देखें यहाँ पर एक भारी गिरावट के बाद एक तेज रिकवरी हमें देखने को मिली है और GQG पार्टनर्स हैं जहां पर खरीदा वो लेवल्स यहां पर ब्रीच होते हुए नहीं दिखे हैं। सो that यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना क्या यहां से अब एक अपसाइड यहां पर देखने को मिली, क्योंकि एक काफी बड़ा डाउनसाइड हम देख चुके हैं। और देखिए GQG पार्टनर ने दो बार यहाँ पर स्टेक ली है IDFC first bank के अंदर। पहले आपका जो price है वो भी हम डिस्कस करें और दूसरा जो है वो यहाँ पर आज ब्रीच होता हुआ दिखा, क्योंकि मिड कैप के अंदर देखिए बहुत बड़ा प्रेशर है और उसकी वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है एक price फॉल हमें देखने को मिला। तो दूसरा वाला कोई बहुत बड़ा अहम लेवल नहीं था कि मतलब टूट गया तो वो उसका बहुत बड़ा यहाँ पर जो है इम्पैक्ट पड़ेगा, वो हमने उसके टूटने के बाद भी एक अच्छी खासी गिरावट देखी। तो आज जिन्होंने भी आज ये बाय किया IDFC first bank को या जो होल्ड कर रहे हैं उन्हें क्या स्ट्रेटजी बनानी चाहिए अब इस स्टॉक के अंदर, जो कि आज रिकवरी एक अच्छी खासी दिखी है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो आज पी रेशियो काफी हल्का हो गया था, जो कि यहाँ पर 24 के आसपास का पी रेशियो पहुंच गया था। 24 के आसपास का वैल्यूएशन बहुत स्ट्रेच हो चुकी थी IDFC first bank के अंदर। और एक व्यू मैंने आपको जो बना के दिया था कि सौ रुपये जाना है, वो आपका कंप्लीटली गया। टाइम टू टाइम मैंने आपको अपडेट भी किया, लेवल्स भी बताए, लेवल सटीक निकले और जहां से प्रॉफिट बुकिंग आई वो लेवल भी मैंने आपको पहले ही मेंशन कर दिए थे। तो वो सारी चीज़ें होती हुई देखी जो हमने पहले ही डिस्कस कर ली थी। लेकिन इस वक्त जो है 24 से 22.23 का यहाँ पर पी रेशियो देखने को मिल रहा है। अब आज जो रिकवरी हमें देखने को मिली है थोड़ा सा डाउट वाली है, क्योंकि आज बैंक निफ्टी की एक्सपायरी थी और यहाँ पर उसकी वजह से कहीं एक एक्शन ना बनाओ, ये थोड़ी सी बात है। लेकिन लेवल जो यहाँ से एक बाउंस बैक आया है इस स्टॉक के अंदर वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल थे। तो पता नहीं ये अब यहाँ पर जो है कल के दिन ही पता चलेगा क्या इसके अंदर गिरावट और बढ़ रही है या फिर ये अब नॉर्मल हो रहा है, क्योंकि अब जो एक्शन बनेगा वो कहीं ना कहीं Q2 के बाद ही बनेगा एक बड़ा एक्शन। तो वो यहाँ पर ध्यान रखिए Q2 आने वाला है, नेक्स्ट मंथ है आपका Q2 start. और अभी आप देखिए कि पी रेशियो सेक्टर में क्या चल रहा है, आपके कितना पी रेशियो है। HDFC bank highly यहाँ पर अगर आप कहें तो स्ट्रेच वैल्यूएशन पर है, आपका 20.98 का पी इंडस्ट्री पी है और उसके कंपैरिजन HDFC bank जो है वो 25.42 का पी रेशियो होल्ड करती है, जो कि HDFC bank के थोड़े से जो वैल्यूएशन है वो स्ट्रेच हो चुके हैं। लोग तेजी की बात कर रहे हैं बैंक के अंदर, अगर आप देखेंगे तो कुछ ही बैंक्स हैं जिनके वैल्यूएशन स्ट्रेच नहीं हुए, अदरवाइज सारे के सारे स्टॉक्स जो है ना वैल्यूएशन काफ़ी स्ट्रेच हो गए थे। लेकिन खैर वो बात की बात है। अभी फिलहाल जो है वो सेक्टर क्या कह रहा है, वो आपका कह रहा है कि हाई पी होल्ड कर रहे हैं स्टॉक्स, ये इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप देखें HDFC bank 25.42, I D sorry ICICI bank 18.61, ये काफ़ी लो पर चला है इसका पी। कोटक महिंद्रा बैंक 22 और एक्सिस बैंक 24.58 और आपका 22.40 के आसपास का पी रेशियो चल रहा है। यानी कि जब ये सब एग्जिस्ट कर रहे हैं तो आपका भी ये होल्ड करना चाहिए। और अच्छी खासी यहाँ पर जो है फंड्स की तरफ से खरीदारी हुई थी, उन लेवल्स को टूटना यहाँ पर जो है ना आसान नहीं है। और देखिए बुक वैल्यू के कंपैरिजन भी अगर आप देखें तो एच डी एफ सी की यहाँ पर बुक वैल्यू टू price यहाँ पर देखेंगे, प्राइस टू बुक वैल्यू अगर आप देखेंगे तो अपने बुक वैल्यू से 4.0 टाइम ऊपर वन वर्क कर रहा है इस वक्त आज के करंट के भाव के हिसाब से। आईसीआईसीआई बैंक वहीं पर है 3.12 के मल्टीपल वर्क कर रहा है, कोटक महिंद्रा बैंक 3.11, एक्सिस बैंक 2.27 और एक्सिस बैंक के बराबर ही है आपका IDFC first bank. तो इनको बिल्कुल बराबर इनके आकर खड़ा हो गया है। और यहाँ पर देखिए मैनेजमेंट पर बहुत भरोसा बन रहा है, जिस वजह से इन्वेस्टर आ भी रहे हैं और इन्वेस्टर जब हायर प्राइस पर बाई कर रहे हैं तो इसका कुछ तो मतलब होता है, यानी कि आपका होल्ड करने के ज़्यादा चांसेस है। जब निवेशक यहाँ पर, इतने बड़े निवेशक यहाँ पर आपका हायर प्राइस पर बाई कर रहे हैं तो इसका सीधा सीधा अर्थ यही है, मतलब यही है कि आप भी हायर प्राइस पर रहने के लिए तैयार हो जाइए। तो देखिए बात हुई थी सौ रुपये की और मैंने आपसे कहा था कि अगर सौ रुपये ये होल्ड करता है, ऊपर टिक रहा है, तो ही इसके अंदर आप देखिए, अदरवाइज इसके अंदर सेलिंग आ जाएगी। और वही कहीं ना कहीं होता दिखा है, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल तक हम गए, वो साइकोलॉजिकल लेवल को क्रॉस करना आसान नहीं होता है। अब ये करेगा या नहीं करेगा वो बात की बात है। फिलहाल देखिए आज हुआ क्या और सपोर्ट और स्ट्रेटजी क्या बनानी है ये आप समझिए। तो अभी देखिए ये आपका एक सितंबर के दिन आपका जो लोएस्ट लेवल है वो है 89, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि 89 नहीं टूटेगा, 89.10 का लो लगा लेकिन 89 ये नहीं ब्रीच हुआ, 89 से पहले ये स्टॉक घूम गया और आपका हायर साइड सौ रुपये गया, बिल्कुल सटीक रहा है। लेकिन वहाँ से अब गिरावट आ चुकी है, वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये सारी चीज़ें होनी थी, राइट, ये सारी चीज़ें होनी थी, वही हुआ। लेकिन यहाँ पर आज के दिन 89 से ही सपोर्ट लिया, यानी कि आपका डबल यहाँ पर जो है ना बन चुका है बॉटम टाइप, यानी कि आपका बन गया है डबल बॉटम, ठीक है। तो ये डबल बॉटम यहाँ पर फॉर्मेशन कहीं ना कहीं यहाँ पर दिख रही है और यहाँ पर अब ये होता हुआ दिख रहा है क्योंकि लेवल उसी लेवल से दूसरी बार भी घूमा, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अब होगी रियल टेस्टिंग, क्या यहाँ से एक हायर साइड मिलना स्टार्ट हुई। अगर ये हायर साइड मिलती है तो, तो बहुत अच्छी खासी अपसाइड होगी और यहाँ से एक यू टर्न हमें देखने को मिलेगा स्टॉक के अंदर। अब यहाँ पर करना क्या है, देखिए डबल बॉटम हो या कुछ भी हो ए टू जेड, यहाँ पर आपको 89 के लेवल को देखना है, वॉच करना है। अगर आज आपने खरीदा है तो 89 का आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं, अगर आपकी इच्छा है तो आप 89, 88.50 का स्टॉप लॉस आप रखिए, छोटा सा स्टॉप लॉस है, आपने एक अच्छे खासे प्राइस पर खरीदा होगा, इसे आप होल्ड कर सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि गिरावट हुई थी 10% की हायर साइड से, वो इनफ थी।
और वो यहाँ पर हो गई है। अब जब सारे बैंक्स के पी रेशियोज आपके ज़्यादातर जो बिग बैंक्स हैं वो पी रेशियो जब हायर साइड जा रहे हैं और उनकी वैल्यूएशन स्ट्रेच है ही ऑलरेडी और वो अभी भी तैयार है, तो फिर आप भी तैयार ही हो जाइए। Q2 आने वाला है, हो सकता है कि ये अपना वक्त जो है वो 90 के ऊपर गुजार दे Q2 तक, पॉसिबल है कि 100 के ऊपर थोड़ा सा निकल जाए। तो ये जो पॉसिबिलिटी है और ये सब, ये तो बात की बात है, फिलहाल होल्ड करना चाहिए। तो होल्ड के लिए आप 89 के लेवल को ध्यान रखिए। 89 का लेवल जब टूटेगा तब एक अच्छी खासी गिरावट आएगी, तब वो बात की बात है। फिलहाल जो है वो 89 को आपके स्टॉक ने दोबारा रिस्पेक्ट दिए, दोबारा सपोर्ट दिया है और ये इंपॉर्टेंट बात है। तो अगर किसी ने बाई कर रखा है 88.50 के आसपास का यहाँ पर जो है वो एक आप लेवल वॉच करिए, 88.50 का आप यहाँ पर जो है एक लेवल वॉच करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर वो टूटता है तो अपनी जो खरीदारी आपने नहीं कर रखी है उससे आप थोड़ा सा हटके रहिए, ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि अगर वो लेवल 89 का जब दोबारा सपोर्ट वहाँ दे रहा है और अगर वो टूटेगा तो फिर वो एक अच्छी बात नहीं रहती, तो वो यहाँ पर बात आ जाती है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। फिलहाल आज की रिकवरी बहुत अच्छी है, लेकिन आज बैंक निफ्टी की एक्सपायरी की वजह से ये रिकवरी है या क्या है ये देखना है, लेकिन आज लेवल वही है जहाँ से पहले घूमा था, वही लेवल से आज घूमा, तो ये इंपॉर्टेंट है। दैट्स वाई यहाँ पर जो है आप 89 के लेवल पर वॉच रखिए और 88.50 के स्टॉप लॉस लगाना चाहें तो आप लेकर चल सकते हैं इस स्टॉक के अंदर और अपनी पोजीशन जो है वो आप कैरी कर सकते हैं। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और आप वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।